भारतिये पहलवानों के लिए शर्मनाग दिन गॉल्ड मेडल जीतने के बावजूद ना बजेगी राष्ट की दुन ना फैरे गात्ति रंगा कभी विश्बू चैंपियनशिप में रेस्लरों की जीत पर तिरंगा लहरा कर राष्ट्रगान की धुन बज़िती थी कभी उनके सम्मान में सल्यूट कर सलामी दी जाती थी लिकिन एकी जट्के में सब कुछ हत्म हो गया विश्ब चैंपियंशिप में गोल्ड मेडल जीतने के बाद भी अब रेस्लरों के लिए ना रास्टगान होगा और ना ही तिरंगाल लहराया जाएगा वो इसलिए हुआ क्योंकि युनाइटेट वर्ल्ड रेस्लिंग ने रेस्लिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया यानि डबलु एफाई को निलंबित कर दिया है इसका कारण ये भी रहा कि विश्ब कुष्टी की सर्वोच्च संचाल अंसंस्था युनाइटेट वर्ल्ड रेस्लि के दिरंगे के तले नहीं केल पाएंगे अब उन्हें त्टिस्टिह खिलाडियों की रूप में उतर ना होगा ès लेद कहन सभी पहलवान के दिरंगी चाहिं क्योंकि एशियं गेम लिए टीम इंडियन उलमपिग ऐस सोचिएशन यानि आई ऊप्रेंशिप के लिए तीम भेजने की जिम्मेदारी फेडरेशन की होती है माना तो ये भी जा रहा है कि इस साल यानी की 2023 जनवरी में पहलवानों की तरब से फेडरेशन के ततकालिन अध्यक्ष प्रद्भूशन सरन सिंग के खिलाब योन उत्पिडन का रोप लगाया गया था जिसके बाद जन्तरमंतर पर प्रद्भूशन करने के कुछ दिन बाद ही फेडरेशन को भंग कर दिया गया था इसके बाद I.O.A. ने कुष्टी का कामकास देखने के लिए 27 अप्रेल को एड होक समीती बनाई और 45 दिनों के अंदर चुनाब कराने का एलान किया लेकिन एक दिन बाद ही यानिकी 28 अप्रेल को UWW ने चेताबनी दी थी कि अगर निर्धारित समय पर चुनाब नहीं हुआ तो WFI को रद्ध कर दिया जाएगा बहुत इंतिजार के बाद आखिरकार UWW ने 23 अगस्त रात को अपने निर्णे से WFI को अबगत भी करा दिया है भारतिये रेस्टिंग फेडरेशन को रद्ध किये जाने के बाद भी विश्प चैंपियनशिप के लिए कुष्टी टीम के सेलेक्शन ट्रायल्स 25 अगस्त और 26 अगस्त को पटियाला में आयुजित होंगे भारतिय उलम्पिक संग की तरप से गठित एड़ोग समीती के प्रमुक वुपेंद सिंग बाजवा ने मीडिया को बताया कि रायल सपूर्प निर्धारिक दिकारेक्रम के मुताबिक ही होंगे WFI के चुनाप के लिए अब तक कोई तारीख तै नहीं निकिन रिजल्ट अभी तक जीरो है पहले साथ मई को होने वाले चुनाप को खेल मंत्राले ने रोका फिर 11 जुलाई को डेट टै की गई याची पर सुप्रिम कोट थे चुनाप को राश्ता सब्सक्राइब गी गई लेकिन हर्याना различov की याची का पर पंजाब एवं हर्याना हाई कोट ने इस्तें लगा दिया तो ये केज अब सुप्रिम कोट में लंबित है नहीं कार्यकारणी के गठर और f kingdoms with पापसी तक ऐसे आगे भी संभव है कि भारतिय पहलवान अंतर्राष्टे प्रत्योगिता में गोल्ड तो जीते लेकिन भारत कार राष्टे गान ना बजे पंक्रिच यादब के साथ प्राची चोधरी न्यूजबोच इंडिया